Hello everyone, good morning to all of you and welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 20 मार्च और आज के इस वीडियो में हम 20 मार्च से रिलेटेड Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। और देखिए, जो भी स्टूडेंट SSC एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करते हैं उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है इस मोमेंट की टेस्ट सीरीज़ को रिलीजियसली फॉलो करना। जैसे कि एग्ज़ाम बैक टू बैक आने ही वाले हैं, टेक्स्ट बुक जिनकी टेस्ट सीरीज़ 1 करोड़ से ज़्यादा स्टूडेंट ने अभी तक अटेम्प्ट कर लिया है, इनके पास मैं आप लोगों को SSC CGL के लिए 282 मॉक टेस्ट, SSC CPO के लिए 125 मॉक टेस्ट, इसके अलावा SSC स्टेनोग्राफर के लिए 61 मॉक टेस्ट और इसके अलावा IBACO जो कि IB का एग्ज़ाम है इसके लिए आप लोगों को 76 मॉक मिल सकेंगे। और इसके अलावा RRB, NTPC और ग्रुप डी के लिए भी कुछ 330 मॉक आप लोगों को मिल सकेंगे। और अभी टेक्स्ट बुक का एनिवर्सरी ऑफर भी चल रहा है, जहां 299 में आप लोगों को टेक्स्ट बुक पास मिलेगा, जिसमें 200 प्लस एग्ज़ाम्स के लिए 12,000 से अधिक मॉक मिल सकेंगे। तो बस आपको STUDY10 coupon लगाना है और इससे आप लोगों को एक्स्ट्रा 30 रुपये discount मिल सकेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। मार्च 2021 में संशोधित अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, जिसे आप इंटरनेशनल सोलर अलायंस के नाम से जानते हैं, इस ISA फ्रेमवर्क समझौते के तहत किस देश ने ISA समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये समझौता अभी हाल ही में किया गया है इटली के द्वारा। अब ये ISA क्या है आप सभी जानते हैं, ये भारत और फ्रांस की ही पहल थी। 2015 में कोप 21 का आयोजन किया गया था, जिस मौके पर भारत और फ्रांस के द्वारा इंटरनेशनल सोलर अलायंस इसके गठन का प्रस्ताव रखा गया था कि ऐसे देश जो कि कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच आते हैं, उन देशों के बीच सोलर टेक्नोलॉजी से रिलेटेड आइडियाज़ शेयर किए जाएंगे और ISA सदस्य देशों के बीच सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने के पर्पज़ से इसकी स्थापना की गई थी। ये ऐसी पहली अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसका हेडक्वार्टर भारत में ही स्थित है। भारत में भी कहाँ? गुरुग्राम, हरियाणा में। और आप सभी जानते हैं कि भारत ही नहीं अन्य जो देश हैं ये भी नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी पर काफ़ी बल दे रहे हैं। और क्यों बल दिया जा रहा है? तो इसका रीज़न भी है कि जो अनवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत हैं, मतलब कि जो भी नॉन रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्स हैं जैसे कि कोयला, पेट्रोलियम, ये सभी तो लिमिटेड हैं और विश्व की जनसंख्या तेज़ी से बढ़ती जा रही है, रिसोर्सेज घट रहे हैं। तो उस हिसाब से यदि देखा जाए तो भारत के अलावा जो अन्य देश हैं ये रिन्यूएबल एनर्जी पर काम करने पर बल दे रहे हैं। तो यही है इंटरनेशनल सोलर अलायंस, जिसके समझौते पर अभी हाल ही में इटली ने भी हस्ताक्षर कर दिए हैं।
तो यदि हम बात करें इटली की, तो इसकी कैपिटल है रोम, करेंसी है यूरो। इसे मैं पीडीएफ में मॉडिफाई कर दूंगी। और अभी हाल ही में इटली के नए प्राइम मिनिस्टर भी बनाए गए हैं मारियो ड्रैगी। यूरोप मैप में यदि आप देखेंगे तो ये है इटली। अच्छा, इटली की जो कैपिटल है रोम, ये किस नदी के किनारे बसी हुई है? टाइबर नदी के किनारे। इसी रोम में हेडक्वार्टर स्थित है एफ ए ओ का, यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का, जिसकी स्थापना 1948 में की गई थी। इसके अलावा इटली की गंगा ये किस नदी को कहते हैं? तो ये कहते हैं पो नदी को। और आप ये भी देख पा रहे हैं कि इटली, इसकी सीमा मेडिटेरियन सी यानी कि भूमध्य सागर से लग रही है। तो भूमध्य सागर के अंतर्गत भी कुछ इंपॉर्टेंट सागर हैं। तो यहाँ से आज आप केवल तीन याद रख लीजिए, जैसे कि इटली के पास कुछ यहाँ पास स्थित है आयोनियन सी, और यहाँ स्थित है Adriatic sea, Ionian sea, Adriatic sea, और कुछ यहाँ पास स्थित है लिगुरियन सी। तो तीन सी यहाँ से आप लोगों ने याद कर लिए हैं। हाल ही में जारी किए गए सिपरी के रिपोर्ट के अनुसार 2016 से 2020 के दौरान दुनिया में सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश ये कौन बना है? ध्यान दीजिए, यहाँ हथियार निर्यातक देश की बात की जा रही है। कहने का मतलब है कि इस पाँच साल के दौरान किस कंट्री ने हथियारों का सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट किया है? तो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट किया गया है अमेरिका के द्वारा। और इसी दौरान यदि देखा जाए, मतलब कि 2016 से 2020 की अवधि के दौरान भारत के पास वैश्विक हथियारों के निर्यात में, मतलब कि दुनिया में हथियारों का जितना भी एक्सपोर्ट होता है, इसमें भारत की हिस्सेदारी 0.2% रही है, जिससे वह मतलब कि जो भारत है ये दुनिया का 24वां सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश बन गया है। तो निर्यात के मामले में तो भारत 24वें स्थान पर है, टॉप फाइव है यूएसए, रशिया, फ्रांस, जर्मनी और चाइना। एडिशनल तौर पर आप ये याद रखेंगे कि इसी अवधि के दौरान, मतलब कि अच्छा ये तो 2018 की बात हो गई, 2014 से 18 की, 2016 से 20 की हम बात कर रहे हैं, इसमें भारत का जो आयात है ये 33% तक घट गया है। मतलब कि भारत जो अभी तक दूसरे देशों से हथियारों का आयात करता था, इसमें 33% की कमी देखने को मिली है। और भारत के तीन हथियार आपूर्तिकर्ता देश कौन से हैं जिनसे भारत हथियार मंगवाता है? तो पहले स्थान पर तो है रशिया। रशिया से 49% आयात करता है। आप लोगों को एक डील याद होगी एस फोर हंड्रेड की, जो कि भारत और रशिया के बीच की है। फिर दूसरे स्थान पर स्थान आता है फ्रांस का। फ्रांस से भा-, भारत 18% यानी कि 18% हथियारों का आयात करता है। राफेल विमान का जो डील है ये भारत और फ्रांस के बीच है। फिर तीसरे स्थान पर इजराइल का स्थान आता है। इजराइल के मतलब कि इजराइल से भारत 13% हथियारों का आयात करता है। जो बराक 8 मिसाइल है ये भारत ने इजराइल के सहयोग से ही डेवलप की है। और ये जो रिपोर्ट रिलीज़ की है सिपरी ने, सिपरी की फुल फॉर्म बनती है Stockholm international peace region institute. इसकी स्थापना 6 मई उन्नीस में की गई थी। हेडक्वार्टर स्थित है नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो में। हाल ही में किसे स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड का चेयरमैन बनाया गया है? तो स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के चेयरमैन ये भी हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन बनाए गए हैं। आप सभी जानते हैं कि इस टाइम पूरी दुनिया कोरोना महामारी से जूझ रही है। वहीं इसके अलावा ऐसी कई और बीमारियां हैं जो कि देश के लिए गंभीर मुद्दा है। इसमें सबसे पहले टीबी का ही नाम आता है, जिससे निपटने के लिए भारत सरकार कई अहम कदम भी उठा चुकी है। आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि 2025 ये टारगेट रखा गया है कि भारत को 2025 तक टीबी मुक्त कर लिया जाएगा। तो ये जो स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड है, ये एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म है जो कि 2025 तक भारत के मतलब कि भारत से टीबी को ख़त्म करने के आंदोलन में सहयोग दे रहा है और इसी के चेयरमैन बनाए गए हैं डॉक्टर हर्षवर्धन। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के नर्मदा जिले के केवड़िया में स्थित स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, जिसका उद्घाटन 2018 में किया गया था, तो उद्घाटन से अब तक यदि देखा जाए तो इसे देखने के लिए पर्यटकों की संख्या 50 लाख से अधिक हो चुकी है। आप सभी जानते हैं स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो कि गुजरात में स्थित है, ये दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है। इसकी जो ऊंचाई है ये है 182 मीटर। इसका उद्घाटन 31 अक्टूबर 2018 को किया गया था प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। ये किसकी प्रतिमा है? सरदार वल्लभ भाई पटेल की, जो कि भारत के पहले गृह मंत्री थे। 31 अक्टूबर को इन्हीं की स्मृति में एकता दिवस यानी कि यूनिटी डे मनाया जाता है। और जब से इस स्टेच्यू ऑफ यूनिटी का उद्घाटन हुआ है तब से यदि अब तक देखा जाए तो इसे देखने के लिए आने वाले पर्यटकों की संख्या ये 50 लाख हो चुकी है। ये गुजरात में पर्यटन का एक प्रमुख केंद्र भी है। अच्छा, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि स्टेच्यू ऑफ यूनिटी इसके डिज़ाइनर कौन है, तो ये हैं राम वी सुतार। और इसका जो निर्माण है ये एल एन टी यानी कि लॉसन एंड टर्बो के द्वारा किया गया। अब ये स्थित है गुजरात में, तो आप मैप में देख सकते हैं गुजरात की लोकेशन। इसकी राजधानी है गांधीनगर। गांधीनगर किसका निर्वाचन क्षेत्र है? गृह मंत्री अमित शाह जी का। मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी, राज्यपाल है आचार्य देवव्रत। और कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क की यदि हम बात करें तो गिर, वंसदा, ब्लैक बक, मरीन, ये सभी नेशनल पार्क गुजरात में ही स्थित हैं। कुछ दूसरे जिलों की यदि हम बात करें तो देखिए आप यहाँ देख पा रहे हैं ये है भावनगर। भावनगर में भारत का पहला समुद्री संग्रहालय स्थापित किया गया है। जामनगर, जामनगर रिफाइनरी जो कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की है, दुनिया की सबसे बड़ी तेल रिफाइनरी भी है। और यही कहीं पास स्थित है जूनागढ़, जो कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। अभी हाल ही में जूनागढ़ में विश्व का सबसे लंबा मंदिर रोपवे ये भी स्थापित किया गया है, जिसका उद्घाटन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने किया। ये है महीसागर, जहां भारत का पहला डायनासोर पार्क स्थापित किया गया है। और मध्य प्रदेश से जो नर्मदा नदी बहती हुई आती है, ये कुछ यहाँ से बहती हुई खंभात की खाड़ी में आकर के मिल जाती है, क्योंकि ये जो आप देख रहे हैं ये है खंभात की खाड़ी और ये है कच्छ की खाड़ी। इसके अलावा ये है सूरत। सूरत ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ताप्ती नदी के किनारे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल ने सूचित किया है कि जम्मू कश्मीर में किस नदी पर विश्व का सबसे ऊंचा रेल पुल अपने निर्माण के अंतिम चरण में है। तो आप सभी जानते हैं कि दुनिया का जो सबसे ऊंचा रेलवे पुल है जो कि बन रहा है जम्मू कश्मीर में किस नदी पर, तो चिनाब नदी पर। और ये जो पुल है ये रेनबो के आकार का है जो कि आप देख पा रहे हैं। इसकी ऊंचाई कितनी है? 359 मीटर ये ऊंचा है। आप देख सकते हैं इसकी ऊंचाई है 359 मीटर और ये एफिल टावर से भी ऊंचा है। एफिल टावर जिसकी ऊंचाई 324 मीटर है, इससे भी ऊंचा ये रेलवे पुल है और यही बनाया जा रहा है जम्मू कश्मीर में चिनाब नदी पर। और इस पुल को बनाने में 24,000 टन स्टील का उपयोग किया गया है। तो यहाँ से इम्पॉर्टेंट है चिनाब रिवर, इसके बारे में मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है। देखिए जो चिनाब नदी है ये सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी है और इसका जो उद्गम है ये हिमाचल प्रदेश के के ट्वेल्व लारा दर्रे से होता है। और हिमाचल प्रदेश में इस नदी का निर्माण दो नदी तंत्र से, कौन-कौन सी नदी है? चंद्र और भागा, इससे मिलकर हुआ है, तो वहाँ इसे चंद्रभागा के नाम से जाना जाता है। तो यही जो नदी है चिनाब नदी, ये आगे जा कर के, मतलब कि ये पाकिस्तान में जाती है और सिंधु नदी में आकर के मिल जाती है। लेकिन मिलने से पहले इसमें झेलम, रावी, सतलज ये नदियाँ आकर के मिल जाती हैं और इसी नदी पर बनाया जा रहा है दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल। अगला क्वेश्चन है, पूर्वी अफ्रीकी देश जो कि है केन्या, इसने अपने किस पड़ोसी के साथ, किस पड़ोसी देश के साथ मिलकर के समुद्री सीमा विवाद पर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के कार्रवाई में भाग लेने से इनकार कर दिया है? तो ये एक इंटरनेशनल न्यूज़ है, बहुत आसान है यदि आप समझेंगे तो। तो ये इनकार किया गया है सोमालिया के साथ। ये पूरा मैटर है क्या? तो सबसे पहले तो आप इसकी लोकेशन देख लीजिए। ये है अफ्रीका का, मतलब कि ये है horn of Africa. Horn of Africa के अंतर्गत कुल चार कंट्रीज आती हैं। कौन-कौन सी है? इथियोपिया, सोमालिया, ये जो आप देख रहे हैं ये है जिबूती और ये है इरिट्रिया। यही चार कंट्रीज आती हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंतर्गत। और सोमालिया के कुछ यहाँ आप देख रहे हैं ये है केन्या। ये जो विवाद है ये इन्हीं दोनों देशों के बीच है। तो यदि आप आसान भाषा में समझना चाहें तो जैसे भारत में कावेरी जल विवाद है, या आप कह सकते हैं भारत पाकिस्तान के बीच जो सिंधु जल विवाद है, कुछ इस तरह से ये इंडियन ओशन वाला विवाद है। कहने का मतलब है कि जो सोमालिया है ये ये कह रहा है कि हमारे देश की जो सीमा है इसके आगे जो इंडियन ओशन है, कुछ यहाँ पास यदि आप देखेंगे तो सोमालिया के इधर का जो लोकेशन है इसके सामने का जो इंडियन ओशन है, इसका हिस्सा ये सोमालिया यूज़ करता है और केन्या के सामने का केन्या यूज़ करता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये है सोमालिया का हिस्सा। तो उस हिसाब से सोमालिया को इतना हिस्सा अपने इस्तेमाल में लेना चाहिए और केन्या को इतना लेना चाहिए। लेकिन अब सोमालिया ये कह रहा है कि हम, मतलब कि हमारी जो सीमा है ये कुछ इस तरह से है कि हम हिंद महासागर के यहाँ तक का पानी इस्तेमाल करेंगे और आप यहाँ का इस्तेमाल कर लीजिए। तो ये जो विवाद है ये पिछले साल भी काफ़ी बना रहा और दोनों देशों के बीच इस पर विवाद चला आ रहा था, जिसके कारण जो केन्या है इसने इसी मैटर के कारण अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की कार्रवाई में भाग लेने से इनकार कर दिया है। तो देखिए यहाँ से दो टर्म होते हैं, एक तो है आईसीजे यानी कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, एक और है इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट। इन दोनों में सबसे ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है, तो इसे मैं आप लोगों के सामने क्लियर कर देती हूँ। आईसीजे वर्सेस आईसीसी। तो देखिए जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है यानी कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, पहला इंपॉर्टेंट फैक्ट तो ये है कि भारत इसका सदस्य है। किसका सदस्य है? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का, जबकि आईसीसी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट इसका भारत सदस्य नहीं है। जो भी कंट्रीज़ यूनाइटेड नेशन की मेंबर होती है वे ऑलरेडी आईसीजे की मेंबर बन जाती हैं। और इसकी जो स्थापना है आईसीजे की, इसकी 1946 में हुई थी और इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट की हुई थी 2002 में। दोनों में एक सिमिलैरिटी है, वह क्या है कि दोनों का हेडक्वार्टर हेग नीदरलैंड में ही स्थित है। और एक और डिफरेंस है कि जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है इसकी स्थापना यूनाइटेड नेशन के द्वारा की गई है, जबकि आईसीसी इसकी स्थापना कुछ कंट्रीज़ ने मिलकर के स्वयं ही कर ली है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति जिनका नाम है जॉन मैगुफली, इनका इकसठ वर्ष की आयु में निधन हुआ है। तो देखिए कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि हाल ही में तंजानिया के दोबारा से राष्ट्रपति ये जॉन मैगुफली बनाए गए थे, जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं। ये कुछ समय पहले ही यहाँ के दोबारा प्रेसिडेंट बने थे और अभी हाल ही में इकसठ वर्ष की आयु में इनका निधन हो चुका है। अब ये थे तंजानिया के प्रेसिडेंट। तो आप मैप में देख सकते हैं तंजानिया की लोकेशन, ये भी अफ्रीका महाद्वीप में ही स्थित है। अभी हमने हॉर्न ऑफ अफ्रीका डिस्कस किया है, केन्या डिस्कस किया है और इसी से लगी हुई एक और कंट्री है तंजानिया। तंजानिया की कैपिटल है डोडोमा, करेंसी है तंजानियाई शिलिंग। आप ये भी देख सकते हैं, ये जो आप देख रहे हैं ये है विक्टोरिया लेक। इसी विक्टोरिया लेक से संसार की सबसे लंबी नदी नील नदी का उद्गम होता है, जो कि आगे जाकर के मेडिटेरियन सी, जिसे हमने अभी डिस्कस ही किया था, वहाँ जाकर के मिल जाती है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 16 मार्च 2021 को भारत और किस देश के बीच खेल और युवा मामले में सहयोग के लिए अपनी स्वीकृति दी है? तो ये स्वीकृति दी गई है मालदीव को। ये समझौता है क्या? तो आप एक लाइन में याद रख सकते हैं कि दोनों ही देशों के बीच स्पोर्ट्स फील्ड में सुधार के लिए ये समझौता किया गया है, ताकि दोनों देश के जो खिलाड़ी हैं ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अच्छा प्रदर्शन कर सकें। तो आप मैप में देख सकते हैं, ये है मालदीव की लोकेशन, ये है इंडिया, मालदीव की कैपिटल है माले, करेंसी है रुपया, प्रेसिडेंट है इब्राहिम मोहम्मद सोलेह। भारत और मालदीव के बीच एक एक्सरसाइज होती है जिसका नाम है ई कुवरिन, जो कि आयोजित की गई थी महाराष्ट्र के पुणे में। और इन दोनों देशों के बीच यदि हम संबंधों की बात करें तो इनके संबंध काफ़ी पहले से अच्छे रहे थे। हाल ही में लाइन ऑफ क्रेडिट को विस्तारित किया गया है जो कि दोनों देशों के बीच है, और कोविड नाइन्टीन के दौरान भारत ने मालदीव की काफ़ी सहायता भी की थी। तो यही है कि स्पोर्ट्स फील्ड के तहत ये समझौता किया गया है, स्पोर्ट्स फील्ड में सुधार के तहत भारत और मालदीव के बीच। अगला क्वेश्चन है, वैश्विक पुनर्चक्रण दिवस यानी कि ग्लोबल रिसाइकलिंग डे ये कब मनाया गया? तो ये हर साल मनाया जाता है 18 मार्च को, और ये इसलिए मनाया जाता है ताकि जो वस्तुएं हैं इसका पुनः चक्रण किया जा सके, मतलब इसे दोबारा इस्तेमाल करने योग्य बनाया जा सके। यदि हम एक डेटा की बात करें तो रिसाइकलिंग ने यानी कि पुनःचक्रण ने हर साल 700 मिलियन टन से अधिक कार्बन उत्सर्जन को कम करने में मदद की है, क्योंकि किसी वस्तु का यदि दोबारा इस्तेमाल किया जाएगा, एक बार इस्तेमाल करके नहीं फेंका जाएगा, तो कार्बन उत्सर्जन को कम करने में सहायता मिलेगी। और विशेष रूप से यदि देखा जाए तो रिसाइकलिंग उद्योग में दुनिया भर में 1.6 मिलियन से अधिक लोग कार्यरत हैं। तो इस बार ये जो ग्लोबल रिसाइकलिंग डे मनाया गया है 18 मार्च को, इसकी थीम थी रिसाइकलिंग हीरोज़। अगला क्वेश्चन है, ऑस्कर के लिए नॉमिनेट होने वाले पहले मुस्लिम अभिनेता कौन बने हैं? तो ये न्यूज़ आप वन लाइनर फॉर्मेट में याद रख सकते हैं, ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो ऑस्कर जो कि फिल्म जगत का सर्वोच्च अवार्ड माना जाता है, इसके लिए नॉमिनेट होने वाले पहले मुस्लिम अभिनेता जो कि बन गए हैं रिज अहमद। हाल ही में किस राज्य की महिला पहलवान रितिका फोगाट का निधन हुआ है? तो ये न्यूज़ भी आप वन लाइनर फॉर्मेट में याद रख सकते हैं। रितिका फोगाट जो कि हरियाणा की एक पहलवान थी, हाल ही में इन्होंने खुदकुशी कर ली है। सत्रह साल इनकी उम्र थी। ये गीता फोगाट के मामा की बेटी थी। ट्वीट करके इन्होंने जानकारी दी है। देखिए, बात ये नहीं कि हम करंट में पढ़ रहे हैं, बात ये हम सबके बीच की बात है, क्योंकि आप और हम जिस एज में हैं उसमें हम उस पड़ाव से ही गुजर रहे हैं जिसमें सफलता और असफलता ये तो हाथ लगती ही है। वो कहावत है ना कि failure is the first step to success, मतलब कि यदि आप सफलता की तरफ बढ़ने चाहते हैं तो उसकी जो सीढ़ियाँ हैं ये असफलताओं के बीच से होकर के गुजरती हैं। इसलिए असफलता से कभी निराश नहीं होना चाहिए। एक बार नहीं होगा, दो बार नहीं होगा, लेकिन उसके लिए प्रयास करते रहना चाहिए, निराश नहीं होना चाहिए। और अपनी लाइफ को ख़त्म कर देना ये तो किसी भी प्रॉब्लम का सल्यूशन नहीं है। तो यही है कि एक मैच के दौरान जब ये हार गई तो काफ़ी हुटिंग की गई इनकी, और ये सदमा इनसे बर्दाश्त नहीं हुआ और इन्होंने ये कदम उठाया कि इन्होंने अपना जीवन ही समाप्त कर लिया। कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था इसका राइट आंसर था कुलदीप सिंह। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ सोलर फार्म ये कहाँ बनाया जा रहा है? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.